हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका अपना gardening channel grow and bloom. और ये सारे जो गुलाब के पौधे आप में देख रहे हैं, ये क्लाइंबिंग रोज़ है मेरा पिंक वाला। और ये वाला जो आबरा का डाबरा, ये देखिए कितना ज़्यादा खिला हुआ है, बहुत सारे फ्लावर्स खिल रहे हैं और बहुत सुंदर भी लग रहे हैं। और ये वाला फ्लावर तो है, एक बार खिल के बहुत दिन तक रहता है। अगर मौसम थोड़ा सा ठंडा है तो 20-25 दिन आराम से रुकता है ये वाला फ्लावर। लेकिन आज बात करूँगी इन वाले फ्लावर्स पे जो क्लाइंबिंग रोज़ है मेरे, और बहुत अच्छी फ्लावरिंग कर रहे हैं, बहुत अच्छा लग रहा है। अभी ये जो स्प्रिंग में मार्च अप्रैल में खूब खिलते हैं, मई के फ़र्स्ट वीक तक भी इनमें फ्लावर्स रहते हैं। तो इसमें आप इस समय इसकी एक ख़ास बात यह है कि इसी समय फ्लावर्स देता है, बाकी पूरे सीज़न इसमें बिल्कुल भी फ्लावरिंग नहीं होती है। इस समय ये तीन महीने, दो महीने बहुत अच्छी फ्लावरिंग करते हैं और करते हैं तो पूरे साल की कसर निकल जाती है, इतने ज़्यादा फ्लावर्स देते हैं, बराबर फूलों से भरे रहेंगे। आप देख ही रहे हैं कितने ज़्यादा फ्लावर्स आए हुए हैं। ये देखिए कितना बड़ा सा ये गुच्छा है, बिल्कुल देख के दिल खुश हो जाता है। पाँच छः प्लांट्स हैं मेरे पास इस समय और सब में बहुत अच्छी सी फ्लावरिंग हुई है। ये देखें बहुत सारे फ्लावर्स हैं। ये वाला जो एरिया है ना बहुत अच्छा लगता है, देखिए फूलों से भरा हुआ। तो आज इसी की केयर टिप्स दूंगी और इतनी हैवी फ्लावरिंग कैसे लें आप इस समय, तो इसके बारे में भी बताऊंगी। तो वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, पूरा देखिएगा। तो ये वाला जो फ्लावर है हमारा, जैसे मैंने बताया कि पूरे साल इसमें फ्लावरिंग नहीं होती है, प्लांट आपका रहेगा आपके पास और बहुत हार्डी प्लांट है, ख़राब नहीं होता है जल्दी, लेकिन फिर भी थोड़ी सी केयर चाहिए होती है। तो सबसे पहले तो अगर प्लांट अगर आप इसी सीज़न में ला के लगा रहे हैं तो आप मैच्योर प्लांट ही लाएं, तभी इतना जो हैवी फ्लावरिंग ले पाएंगे। और अगर प्लांट छोटा है तो दो तीन ब्रांचेज में फ्लावर्स आएंगे, फिर उसके बाद में मौसम जो है गर्म होती है, इसमें फ्लावरिंग बंद हो जाती है। तो फिर नेक्स्ट ईयर के लिए उम्मीद रखिए, प्लांट की केयर कीजिए, उसको संभाल के रखिए। बाकी बहुत ज़्यादा कोई केयर इसको बचाने के लिए नहीं करनी पड़ती है। गर्म बारिश के मौसम में, मानसून में इसकी जो ब्रांचेस हैं बहुत लगी हो जाती हैं, तो उनको प्रून करते रहना है। पूरे दिन की धूप में रखना है, फुल सनलाइट में ये अच्छे से ग्रो करते हैं। लेकिन इस समय भी धूप तेज़ होने लगी है तो ये फ्लावरिंग हो रही है, तो शाम को ऐसा होता है जब अगर पानी नहीं पड़ पाया तो इनकी ये जो फ्लावर पेटल्स भी मुरझा जाती हैं, एकदम बहुत जली सी रह जाती हैं, बर्न हो जाती हैं, और ये पत्तियां भी इसकी सिकुड़ जाती हैं, बर्न हो जाती हैं। <clears throat> तो इस बात का ध्यान रखेंगे कि वाटरिंग जो है हम दोनों टाइम करेंगे। इसमें सुबह भी पानी देना है थोड़ा सा, मतलब बैलेंस मात्रा में देना है, चूँकि ड्रेनेज ड्रेनेज होल तो हम बनाते ही हैं, तो पानी दोनों टाइम दे सकते हैं, बस रुकना नहीं चाहिए पानी। तो इस समय दोनों टाइम पानी देना है। अगर बाई चांस आप एक ही समय पानी दे पा रहे हैं, सुबह में, अगर सुबह में नहीं कर पाए, अगर सुबह में आपने वाटरिंग कर दी तब तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन कई बार क्या होता है, सुबह में सबका शेड्यूल बहुत बिजी होता है तो सुबह में नहीं हो पाता वाटरिंग का। तो आप एक काम करें, शाम को वाटरिंग करें और यहाँ पे प्लांट्स के आसपास कोई टब में या बकेट में पानी भर के रख देंगे। तो जो उसका जो मॉइस्चर होगा वो पौधे थोड़ा सा लेते रहेंगे तो उससे इनकी जो पत्तियाँ बर्न होने की जो प्रॉब्लम है वो नहीं होगी। वरना क्या होता है, दिन भर की तेज़ धूप के बाद जब शाम को आते हैं ना तो ये पत्तियाँ बिल्कुल जली हुई होती हैं, फ्लावर्स की भी और प्लांट्स की जो ये ग्रीन वाली लीफ ये भी सब जली रहती हैं तो पौधा जो है वो थोड़ा सा लुक अच्छा नहीं आता, ख़राब होना ख़राब लगता है देखने में। तो इस तरह से इसके जो धूप की जो इसकी ज़रूरत है, वो इसको पूरे दिन की चाहिए। उसके बाद में फर्टिलाइजेशन की बात करेंगे तो अभी जैसे फ्लावरिंग अच्छी हो रही है तो इस समय तो माइल्ड सा फर्टिलाइज़र हम दो से तीन हफ़्ते में देते ही हैं। कुछ भी वाटर सॉल्यूबल ज़्यादातर देते हैं। गुलाब में जो आमतौर पे खाद हम लोग काउडंग मैन्योर है, चाय की पत्ती है, इस तरह की जो खाद होती है एसिडिक सॉइल थोड़ी जिससे मेंटेन रहे। और ये जो खाद होती है ना, ये फ्लावरिंग के लिए बहुत अच्छी होती है। लेकिन जब आप शुरुआत करेंगे इसकी फरवरी में ही अच्छी फ्लावरिंग के लिए आपको फरवरी में तैयारी करनी पड़ेगी। तब आप ऐसी बहुत ज़्यादा जो फ्लावरिंग है वो ले पाएँगे। क्योंकि जब इसकी ब्रांचेस बढ़ना शुरू होती हैं जनवरी के बाद फरवरी में तो उस समय एक लाइट प्रूनिंग करेंगे, बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं करेंगे। जैसे ज़्यादा बहुत लेगी हो रही हैं, बहुत ज़्यादा बुशी हो रहा है प्लांट तो आप बस उसको थोड़ा सा मेंटेन करने के लिए कुछ ब्रांचेस कट करेंगे, ताकि आपकी ब्रांचेस जो है मल्टीपल हो सके। बाकी हार्ड प्रूनिंग नहीं करेंगे कि जैसे छोटा छोटा नहीं कर देना है प्लांट बिल्कुल, क्योंकि इसमें समर वाले प्लांट्स का क्या होता है ना कि हम बिल्कुल जो ब्रांचेस हैं कभी कभी ज़्यादा प्रून कर देते हैं, ज़्यादा काट देते हैं तो उनमें तो चांस ये रहता है कि वो मई जून तक आराम से बढ़ेंगे और मानसून में फ्लावरिंग करेंगे। लेकिन ये वाला प्लांट चूँकि अभी हमें इससे फ्लावरिंग लेनी है, फरवरी में अगर इसकी प्रूनिंग करनी है, केयर करनी है तो मार्च में फ्लावर्स आने शुरू हो जाते हैं। तो इतना ज़्यादा प्रून नहीं करना है कि पौधों की फिर ब्रांचेस जो हैं Grow ही ना कर पाएँ। तो बहुत लाइट प्रूनिंग करेंगे हल्की हल्की से ब्रांचेस कट करेंगे और फिर उसमें जो ग्रोथ आएगी उसको बिल्कुल भी हटाएँगे नहीं। तो जब नई ब्रांचेज आने लगें तो उनको प्रॉपरली केयर करना है। और उसी दौरान इसमें जो फरवरी में जो मिट्टी में जो भी अमेंडमेंट्स करने हैं आपको वो करने हैं। जैसे कि अगर आपको रिपॉट करना है तो आप रिपॉट कर सकते हैं। वैसे गुलाब की रिपॉटिंग जो है अक्टूबर नवंबर सबसे बेस्ट रहती है, उस समय करें तो ज़्यादा बेहतर है स्प्रिंग में ज़्यादा से ज़्यादा फूल लेने के लिए। लेकिन अगर आप समर में कर रहे हैं, ओ सॉरी ये स्प्रिंग में कर रहे हैं तो आप बिल्कुल फरवरी में ही कर लें, जब धूप आनी शुरू होती है उसी समय कर लेंगे। तो जो मिट्टी है उस टाइम उसमें खूब अच्छे से अच्छी मात्रा में कॉम्पोस्ट मिलाएँगे। और ये एक बहुत ज़रूरी चीज़ है जो फ्लावर गुलाब के फ्लावर्स के लिए एप्सम सॉल्ट इसमें ज़रूर ऐड करेंगे। अगर आप मिट्टी तैयार कर रहे हैं तो उसमें कम से कम पचास ग्राम के आसपास, मतलब एक कप जो चाय का कप होता है छोटा वाला, उस एक कप भर के मिट्टी में मिक्स कर देंगे मैग्नीशियम सल्फेट, तो वो पौधों के गुलाब के पौधों में फ्लावरिंग के लिए बहुत अच्छा होता है। वैसे तो मैग्नीशियम सल्फेट जो है बहुत सारे प्लांट्स के लिए, फल फ्रूट्स और आ, मतलब वेजिटेबल्स के और फ्लावरिंग प्लांट्स होते हैं, सबके लिए प्रोडक्शन के लिए बहुत अच्छा होता है। लेकिन गुलाब के पौधों में भी बहुत अच्छे रिजल्ट रहते हैं, तो अभी फ़िलहाल हम इसी की बात कर रहे हैं।
तो उस समय दे देंगे। उसके बाद में आप उसको स्प्रे भी कर सकते हैं। जैसे कि मैंने इसमें स्प्रे किया था अभी कुछ दिन पहले। तो उससे क्या होता है कि आपकी जो ब्रांचेज आ रही होती हैं, उनको और ज़्यादा ये बूस्ट करता है ग्रोथ को। तो नई ब्रांचेज आती हैं, नई शूट्स निकलते हैं, नई ब्रांचेस में ढेर सारे जो मतलब एक प्लांट में अगर बहुत सारी ब्रांचेज हैं तो उसी हिसाब से फ्लावर्स के बंचेस बनेंगे। तो ये तो हो गई इसकी फर्टिलाइजेशन की बात। पंद्रह दिन, बीस दिन में एक बार माइल्ड सा कुछ आप देते रहेंगे, चाहे जो गोबर को, गोबर की खाद को भिगो के आप दे सकते हैं, या फिर जो चाय की पत्ती है, इस तरह की जो ऑर्गेनिक खाद है, वही आप देते रहेंगे। और हाँ एक और चीज़ मैं भूल रही हूँ कि जब मिट्टी आप तैयार करेंगे, उस समय इसमें एक चम्मच बोन मील भी मिक्स कर देंगे तो ये बहुत अच्छा रहेगा। बोन मील आपको बार बार देने की ज़रूरत नहीं रहती, आप दो से तीन महीने में एक बार देंगे, सिर्फ़ एक चम्मच तो भी पर्याप्त होगा। तो जब मिट्टी तैयार कर रहे हैं उस समय दे दें। अगर मिट्टी तैयार करते समय आपने नहीं दिया था तो अभी देना चाहते हैं तो आप गुड़ाई करके उसमें बोन मील डाल देंगे और उसके बाद जो है उस पौधे को बढ़ने देंगे और पौधा अच्छी ग्रोथ करेगा। तो ये फर्टिलाइजेशन की बात हो गई। वाटरिंग बहुत ज़्यादा नहीं करेंगे, लेकिन सूखने भी नहीं देना है पौधे। जैसे मैंने कहा कि अभी धूप बहुत तेज़ होने लगी है तो इसको रेगुलर पानी चाहिए होता है। सुबह शाम पानी देना ही चाहिए अगर सूख रहा है तो। और जब धूप हल्की रहती है तो एक ही समय देंगे तो उतना भी पर्याप्त होगा। इसमें अगर किसी पेस्ट अटैक की डिज़ीज़ की बात करें तो इसमें कभी कभी इस तरह से ये पत्तियाँ हो जाती हैं, रेड कलर का। ये एफिड्स की भी प्रॉब्लम हो जाती है, पाउडरी मिल्ड्यू भी कभी कभी हो जाता है इसमें। तो उसके लिए आपको बस एक बार इसमें अच्छे से नीम ऑयल का स्प्रे कर देंगे और फंजीसाइड समय समय पे अगर आप इस पर स्प्रे कर देंगे अगर एक दो महीने में एक बार तो भी ये पौधा आपका ये पत्तियाँ जो हैं इतनी ग्रीन खिली खिली सी रहती हैं। लेकिन कभी कभी कुछ पौधों में हो जाता है तो उसके लिए आप नीम ऑयल का स्प्रे कर देंगे और पौधा जो है आपका हेल्दी हो जाएगा। अगर बहुत ज़्यादा कोई ब्रांच ख़राब हो गई है, आप देख नहीं पाए हैं तो उसको आप कट करके फेंक देंगे। गुलाब में वैसे तो बहुत ज़्यादा कोई बीमारी होती नहीं है, लेकिन अगर कभी आपको लग रहा है कि आपके गुलाब के पौधे में कोई समस्या आ रही है तो आप इसकी जो ट्रीटमेंट है ना, वो आप यहीं से नीचे से मिट्टी मतलब जो जड़ का एरिया होता है वहीं से शुरू करें तो ज़्यादा बेहतर है। इसमें आप एक ऑर्गेनिक और घरेलू चीज़ है जो इस्तेमाल करके अच्छे रिज़ल्ट पा सकते हैं। अगर कभी आपको लगता है कि गुलाब के पौधे में कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप जो हल्दी होती है ना, हम खाने में यूज़ करते हैं, आधा चम्मच हल्दी को पानी में घोल के आप इसको जो ये वाला एरिया नीचे का रहता है ना प्लांट्स का मतलब रूट्स के आसपास का, यहाँ पर स्प्रे करके उसमें डाल देंगे। तो ये जो किसी तरह की कोई कीट का या डिज़ीज़ का कोई या फंगस वगैरह की जो समस्या होती है, उससे इसको जो बचने में आसानी रहती है और पौधा आपका जो है स्वस्थ हो जाता है। और जब एक बार समर्स में मई के बाद में इसमें फ्लावरिंग बंद हो जाती है जब तो उस समय इनको बिल्कुल छोटा छोटा सा प्रून कर देंगे, छोटा प्लांट रहना चाहिए मतलब जड़ बरकरार रहनी चाहिए। बाकी पूरा प्लांट बड़ा रखने की ज़रूरत नहीं है, फिर बिल्कुल यहाँ से छोटी छोटी ब्रांचेस करके इनको कट करके आराम से कहीं भी साइड में रख दें, बस इनकी केयर करते रहें और नेक्स्ट सीज़न के लिए ये तैयार होते रहेंगे। ख़राब नहीं होते हैं, आप थोड़ी सी भी केयर करते हैं तो भी ये प्लांट हमेशा आपके ये पाँच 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 साल पुराने हो गए हैं सारे प्लांट्स। शुरुआत में ही मैं लेके आई थी, अभी छः सात साल हुए मुझे गार्डनिंग करते हुए। तो ये शुरुआत के ही हैं मेरे पास और बहुत अच्छे चल रहे हैं, बस इनका जुलाई अगस्त में ये बहुत ज़्यादा मानसून में पौधे बढ़ते हैं ना तो उस समय इनको छोटा छोटा प्रून करती रहती हूँ। और उसके बाद ये रखे रहते हैं ऐसे ही और फरवरी मार्च में आके इसमें फ्लावरिंग शुरू हो जाती है। तो दो तीन महीने इतनी अच्छी फ्लावरिंग करते हैं कि जो पूरे साल की कसर रहती है वो निकल जाती है, बहुत खूबसूरत लगता है। और बहुत अच्छे से फ्लावर भी है, कई दिन रह जाता है, एक बार खिलने के बाद कई दिन तक फूल रहता है इसका। तो इस तरह से ये केयर टिप्स को फॉलो कीजिए और ये पौधा आप ज़रूर लगाइए अपने गार्डन में, अगर नहीं है तो ले आइए। और अगर है तो उसकी अच्छी फ्लावरिंग के लिए टिप्स को फॉलो कीजिए। और वीडियो पसंद आती है तो कमेंट करिएगा, लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।